कई बार हमारी बढ़ती उम्रिया हमारे धान नहीं देने की वज़े से हमारे शरीर के कुछ अंगों पर इतनी चर्वी आ जाती है कि कई अंगों पर हमारा धान नहीं जाने या फिर हमारे केरलेस की वज़े से हमारे शरीर के कुछ अंग ऐसे होते हैं जिन पर अंचाही चर्व हैं हमीज हुब तो पर नायाम करते हैं हम लेकिन स्कीन के हमारा ध्यान ही नहीं होते है उन्हें से ही हैं इस मतलब AIDS कर दबने और एक Annup's में अपना fat हो जाता है, और खास कर हम कसी के सामने Gents लोगो चाहे LeftWIN spends लेडीज हो इनरिस में भूमते हैं तो फोड़ा सा रजीप सा feel होता है, और इस Anणाम्स या आम में fat होता है इसकी वज़े से हमारे पसीने में बदबो भी आती है तो आज के सेशन में हम इसी की कुछ अक्सराइज बताएंगे इससे पहले यह दी आप मेरे चैनल पे नहे हैं या इसी तरह के वीडियो के लिए कंटीनु जुड़े रहना चाहते हैं तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरू करें नमस्कार दोस्तों मेरे यूटूब चैनल हेल्थ एंड फिटनेस वर्ण में आप सभी का स्वागत है जो मैं एक्सराइज बता रही हूं वह बिगनर्स के साब से है यानि कि 10-10 रेपिटिशन में मेडियम साइज से बता रही हूं आप उसका रेपिटिशन भढ़ा भी सकते है 15 कर सकते 20 कर सकते और बिल्कुल नहें हैं जिनके वर्णाव हाथ दुखने लग जाते हैं तो वह 5-5 भी कर सकते 5-5 रेपिटिशन कर सकते हैं को 10-10 रेपटिशन करने हैं 5 इस साइट 5 इस साइट तो आपका जो यह हाथ है वो यहां तक आना चाहिए और दूसरा हाथ जितना होता उतना उस्ट्रेट रखें आपको मेजरमेंट अपने इस साफ से करना है रस्टी का कि आपका हाथ बिल्कुल सीधा रहे हैं दोनों हाथ सीधे रहे हैं इस तरीकी से पकड़ेंगे कान के पास में ले जाके यहां तक रखेंगे दूसरा से सांस भरते हुए करेंगे जिससे क्या हो हमारा योगा का भी काम होगा और ब्रिधिंग भी होगी सांस भरें सांस छोड़ दें सांस भरें सांस छोड़ें हाथों को बिल्कुल सीधा रखना है मैंने रेपुटेशन काउंट नहीं की है आपको समझाने के लिए मैं बीच में बोल रही थी लेकिन आपको टैन रेपुटेशन करने है आपको यह मैसुस करेंगे कि हमारे यहां से खिचाओ और यहां आथ हैं वो आपका पेन करने लग जाएगा प्रभाव हो रहा है उस चीज का फैट फिर इसी तरीकी से रखेंगे इस तरीकी से आपको आगे रखना है यूँ करते हुए पूरा पिछले के जाएगे सांस भरते हुए फिर शांस ओड़ते हुए आगे लाएगे अगर थोड़े बहुत हार टेड़े होते हैं कई बार हो जाता है तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है लेकिन कोशिश करें सीधे रखें धीरे धीरे लेके जाएं तू रेपिटिशन हो गई हुए टी जाए डाएं हुए दिक्ट एंकी जाएं वर झाएं वर दॉए वर एंग 6 7 8 9 10 यह 10 repetition आपको करना है फिर next है next में आपको बीना इसकी करना है जैसे यह इस तरीकी से हाथ करना है और यूँ इतना ही आगे लाना है 4 5 ज्यादा आगे नहीं लेके लाना है क्योंकि इससे फिर सकी लूज हो जाती है 6 7 8 9 10 अक्सेसाइज में आपको क्या करना है इस तरीकी से करना है ऐसे हाथ फैलाई 1 2 3 4 5 6 7 7 8 9 10 अगली अगली एक्सेसाइज में भी आपको इसी तरीकी से करना है हाथ को यूँ करें 30 सेकंड तक या फिप्टीन सेकंड तक आप होड दरके रखें एक, दो, त्री, चार, पान, छै, साथ, आठ, नो, दास, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंद्रा इससे दूसरे हाथ से करें एक, दो, ती, चार, पान, छै, साथ, आठ, नो, दास, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंद्रा साइज में आपको इस तरीकी से हाथ करना है और यूँ आगे लेके फिर पीचे करना है एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस यह एक्सरसाइज के आपको 15-15 रेप्टेशन करने है मैंने 10-10 बताए है यह दि बिल्कुल न्यू है, आपके हैंड में पैन हो रहा है तो आप 5-5 कर सकते हैं, जैसी आपकी कैपसिटी है, उसी साथ से कर सकते हैं और इसका रेप्टेशन भढ़ाना चाहें, तो आप भढ़ा भी सकते हैं और जो मने इस तरीकी का बताया है, पीछे होल्ड करने वाला और यह करने वाला वह आपको 15-30 से किड़ आप फोल्ड करके रख सकते हैं और कम करें तो कम भी कर सकते हैं आज का सेशन अपना यहीं समाप्त होता है इसी तरीके के सेशन और वीडियो से जुड़े रहने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अगले सेशन में फिर मिलते हैं तब तक के लिए नमस्कार